नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Duniyan पे। मैं पूनम आपके साथ। पंजाब के बटाला के गुरु नानक नगर में देर रात छह साल के बच्चों के बीच हुई लड़ाई ने गंभीर रूप ले लिया, जिसमें एक पक्ष की ओर से छह राउंड फायरिंग हो गई। मौके पर पहुंची पुलिस ने गोलियों के खोल बरामद कर दोनों पक्षों के बयान लेकर आगे की कार्रवाई शुरू कर दी है। इस घटना में दो लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। पुलिस अधिकारी मोहित बेदी ने बताया कि वह ड्यूटी पर थे, तभी उनकी पत्नी का फोन आया कि गली में बच्चों का झगड़ा हो गया है और पड़ोसी उनके घर आकर भला बुरा कह रहे हैं और मारपीट कर रहे हैं। जब मैं अपने भाई और दोस्तों के साथ पड़ोस के चाचा से बात करने आया तो उन्होंने ऊपर से ईंट पत्थर चलाना शुरू कर दिया और लगातार छह राउंड फायरिंग की, जिसमें मेरे और मेरे भाई के पैर में छर्रे लगे। पुलिस विभाग से मांग की है कि गोली चलाने वाले पिता पुत्र के खिलाफ 307 का मामला दर्ज कर सख्त कार्रवाई की जाए। दूसरे पक्ष ने आरोप लगाया कि बच्चों के झगड़े के बाद पुलिस अधिकारी की पत्नी हमारे घर आई और हमारे साथ गाली गलौज करने लगी और उसके बाद उसका पति अपने 30-40 साथियों के साथ धार धार हथियार लेकर आया और हमारे घर पर हमला कर दिया। पहले भी कई बार ये लोग हमें भला बुरा कह चुके हैं, इसलिए पुलिस से अनुरोध है कि मामले की जांच कर सख्त कार्रवाई की जाए। डीएसपी सिटी ललित शर्मा ने कहा कि मामले की जांच की जा रही है, दोनों पक्षों के बयान कलमबद्ध कर लिए गए हैं, जल्द ही कानूनी कार्रवाई की जाएगी। इसी के साथ बने रहे Raaznama Duniyan के साथ। धन्यवाद।